मैं अक्षर कहता हूँ कि कॉंग्रेस अब साथ में आसमान पर उड़ रही है हवा में उड़ रही है उसे जमीन पर गरीब दिखाई देते ही नहीं है और नहीं वह जमीनी सच्चा ही जानते हैं मैंने सुना कल एक महाग्यानी कॉंग्रेस के कह रहे थे कि भारत के पास यहां के सब लोगों के पास मेडिन इन चाइना मोबाइल फोन होता है एक महाग्यानी कॉंग्रेस के कह रहे थे कि आप सब के पास मेडिन चाइना मोबाइल फोन होता है कि अरे मुर्खों के सरदार कि इस दुनिया में रहते हैं ये लोग कॉंग्रेस के नेताओं को अपने देश की उपलब्दिया न देखने की मानसिक बिमारी हो गई है पता नहीं विदेश के वो कौन से चश्मे पहने हैं को उनको देश की ठिती का पता ही नहीं दिखता है आज भारत दुनिया में सच्चाई क्या है आज भारत दुनिया में मोबाइल फोन का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता है जब कॉंग्रेश केंद्र सर्वकार में थी तो भारत में हर साल बीस हजार करोड रुपिये से भी कम के मोबाइल फोन बना करते थे आज भारत में साड़े तीन लाग करोड रुपिये से ज़्यादा के मोबाइल बना करते हैं करीब करीब एक लाग करोड रुपिये का मोबाइल तो भारत दूसरे देशों को एक्षपोर्ट करता है चुनाओं के समय जिने मेकिन इंडिया की बाद याद आती हो वो स्वदेशी के महतों को कभी समझी ही नहीं सकते आज पुरा देश लोकल के लिए वोकल हो रहा है त्योहारों के अउसर पर भारत में बने उत्पाथ भारतियों के बनाए उत्पाथ खरीद रहा है इस दिवाली तो रैकोर कर दिया है जो इस मिशह के जानकार लोग है वैपारी समू के लोग है उन्हों ने कल स्टेट्मेंट किया दिया है उन्हों ने कहा है कि इस बार दिवाली में पौने चार लाग करोर रुपय की खरीदी देश वासियों ने की और देश में बनी चीजों की की ये पैसा देश वासियों की जेब में गया और कहते हैं पहले अगर इतना खरचा होता था तो एक लाग करोड डेज़ लाग करोड का माल तो बाहर का होता था इस बार सारा माल हिंदुस्तान का खरीदा गया लेकिन क्या कॉंग्रेस के किजी भी नेता ने अब मुझे बताइए भारत में बनी चीज बिकनी चाहिए इससे आप सहमत एक नहीं है हमारे देश का माली बिकना चाहिए सहमत एक नहीं है क्या कॉंग्रेस के लोगों को ये बोलने में क्यों शरम आती है भई क्यों शरम आती है उनके पेट में क्या धर्द होता है क्या उनका विदेशों से कोई ऐसी सांट गाट नहीं कि विदेश का म की है कि बिल्कुल नहीं बोलते हैं सांतियों जब से केंद्रों में बीजेपी की सरकार बनी है तब से आत्मंदिर भर भारत भ्यान हर भारतिय का संकल्प बन चुका है भाजपा सरकार बैतुल के गुड़ को वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट प्रोग्राम के तहट बढ़ावा दे रही है गुड़ कलस्टर मनने से भी हाँ अनेक नए रोजगार बनेंगे बैतुल सहीर एमपी के अनेक आदिवासी खेत्रों में फरनिचर इंडस्ट्री के लिए बहुत संभावना है बैतुल जिले में गुड़न क्लस्टर फरनिचर क्लस्टर भी विक्सित किया जा रहा है इससे सैंकडों छोटे छोटे उद्योग विक्सित होंगे हजारों नए रोजगार यह पर सुझीत होंगे कुछ दिन पहले ही केंद्र सरकार ने पीम पिश्वकर्मा योजना शुरू की है इससे फनिचर के काम से जुटे है हमारे बड़ाए राजमित्रिय से अनेक कारीगरों को लाख और रुप्य की मदद बाजपा सरकार देगी बाजपा की डबल इंजिरिस सरकार यहां आधुरिक तुरिजम को भी बढ़ावा देगी यहां मेल गाट टाइगर रिजब है आधिवासिक कला संस्कृति का खजाना है गौड राजमस के प्रतेक सिंगोरगाट मदन महल और रामनगर के घड़ों के रे सर्वक्षन का काम भ